बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग सब लोग जी माशाल्लाह ट्रैवल करते करते ग्रेजुअली CAF 7 की क्लास में इस वक्त बैठे हुए हैं। और CAF 7 जो है ये बिज़नेस लॉ का जो पोर्शन दो हिस्सों में बटा था, ज़ाहिर है उसका ये सेकंड वाला पोर्शन आ गया जिसको अब हम सी लॉ बोलते हैं, कंपनी लॉ बोलते हैं इसको। हाँ, पेपर कैसा है, हम कैसे चलेंगे, हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी, आज हम थोड़ा सा इसको भी डेफिनेटली डिस्कस करेंगे। आ, एक मैंने आपको क्यूआर कोड दिया है, उसके ज़रिए से आप ग्रुप में ऐड हो जाएं ताकि ये सारी पावर पॉइंट स्लाइड्स और सारा मटेरियल आपको पीडीएफ की शक्ल में प्रोवाइड किया जाता रहे। कंपनी लॉ की अगर हम आगाज़ करें तो हमें बुक के अंदर ट्वेल्व चैप्टर नज़र आएंगे। एक बड़ा प्रिसाइज सा, बड़ा मैनेजेबल थोड़ा सा सिलेबस है। जब आप बी लॉ पढ़ रहे थे ना, उसमें वो स्कैटर्ड सिलेबस था। आपको लीगल प्रोविज़न यानी लेजिस्लेशन का प्रोसेस चैप्टर वन भी देखना था, आपको कॉन्ट्रैक्ट भी देखना था, आपको पार्टनरशिप भी देखनी थी, आपको निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट भी देखने थे, फिर वो नए मॉडर्न लॉज में भी आपको डाटा प्रोटेक्शन भी देखनी थी, मनी लॉन्ड्रिंग भी देखनी थी, आर्बिट्रेज और वो वाला मामला भी देखना था। यहाँ हमने सिर्फ एक लॉ पढ़ना है, that is company law. तो एक फ़ायदा तो ये है कि एक लॉ का मिजाज समझेंगे तो बस उसी एक मिजाज के अंदर हमने रहना है, हमें डेविएट नहीं करना कि अभी कॉन्ट्रैक्ट आ गया है, पार्टनरशिप आ गई है, निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट आ गया। आपने देखा था उन सब तमाम लॉ का अपना अपना मिजाज था, अपने अपने तरीके पे चल रही थी। ये इसकी पॉजिटिव साइड है। <clears throat> इसकी नेगेटिव साइड कौन सी है? इसकी नेगेटिव साइड ये है कि इस पेपर का नाम CAF 7 है, ये इसकी नेगेटिव साइड है। ये बात आपको समझ नहीं आई जो मैंने कही है, ये आप समझ रहे हैं कैसा हो गया, <laughs> ठीक है ना। ये आपका एक्चुअली क्या हुआ है, आई कैप ने जैसे ही ये सेकंड पेपर हुआ है ना कैफ का सेवन, पहले ये कैफ फोर में, बल्कि जब ये इकट्ठे थे तो ये कैफ थ्री होता था, ये थर्ड लेवल पे पेपर पड़ा हुआ था, तो बिजनेस लॉ इस लेवल पर आई कैप लाकर पूछ रहा था, उसको पता था कि बच्चे का अभी लेवल कहाँ खड़ा हुआ है। अब ये सेकंड लास्ट पेपर बन गया है, आठ पेपर टोटल रह गए। तो आई कैप ने जो क्वालिटी ऑफ पेपर है, जो क्वेश्चन की क्वालिटी है, वो इतनी ही इंक्रीज कर दी है।
That is the main challenge कि अब आपको इस लॉ को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से समझने की ज़रूरत है। और अगर मैं ऑनेस्टली आपसे बात करूं तो जिस तरह का एग्जामिनर अब सवाल बना रहा है, जो लास्ट अटेम्प्ट में एग्जामिनर ने जो कुछ किया है, उस तरह के क्वेश्चन तो अवेलेबल ही कोई नहीं है। ठीक है, हाँ, मैंने उसको उसके ऊपर जिस दिन से पेपर आया उसके ऊपर काम शुरू किया। क्या नहीं नहीं, अगर लेवल आई कैप ने इतना ज़्यादा ऊपर ले जाना है तो फिर उस लेवल के प्रैक्टिस सेट भी तो कहीं डिज़ाइन करने पड़ेंगे ना, कहीं हमें वो लेवल लेकर भी तो आना पड़ेगा बच्चों को काम करवाने के लिए। ये चैलेंज है इसका कि एक अच्छे लेवल पर एक प्रिसाइज थोड़े से सेक्शन हैं, कोई बहुत फैलाव कोई नहीं है। अगर हम इसे ऐसे पढ़ते हुए चले जाएं तो ये चालीस लेक्चर के अंदर सारा कोर्स ख़त्म हो सकता है। तेज़ी से नहीं, आराम से पढ़ते हुए भी चलें। लेकिन नहीं नहीं, यहाँ पढ़ के समझें, उसको न्यूमेरिक में कन्वर्ट करें, उसको सिनेरियो में कन्वर्ट करें, उसको ये सारा काम करें। अब उसके लिए हम दो टूल यूज़ करेंगे। प्रीवियसली ऐसा नहीं हो रहा था, पिछले सेशन में हम ये बात इतनी फोकस करके नहीं कर रहे थे क्योंकि हम समझ रहे थे कि नहीं, आई कैप एकदम इतना बड़ा जंप नहीं लगाएगा। लेकिन अब उसने एकदम जंप लगा के पिछली अटैम्प्ट में उसने बताया है कि यस, इस लेवल पर मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। अब इसकी तैयारी का बेहतरीन तरीका जो होगा, जो हम सब फॉलो करेंगे, आप ऑनलाइन वाले बच्चे भी इसको फॉलो करेंगे। पहला काम तो आप ये करेंगे, आई कैप की बुक को सिंगल साइड पर प्रिंट करेंगे। ठीक है, एक साइड ब्लैंक है, एक साइड पर है, ताकि ब्लैंक वाली साइड में हम चीज़ें ऐड करके न्यूमेरिक में कन्वर्ट करके उसके लेवल को, ये बात अब पूछी किस किस तरीके से जा सकती है, ये सारी नोटिंग हम वहीं कर रहे होंगे। फिर हम अपने साथ सॉफ्ट में ओरिजिनल कंपनीज ऑर्डिनेंस 2017 से अटैच रहेंगे, क्योंकि क्लियरली एग्जामिनर ने आपको दिखाया है कि यार आप इस लेवल पर बैठे हैं। दो पेपर में उसने बात बड़े अच्छे तरीके से समझाई है। एक पेपर पॉजिटिवली उसने चेंज किया, जो पहले कॉस्ट का पेपर CAF 8 हुआ करता था, उस वक्त टोटल पेपर नाइन होते थे ना, सेकंड लास्ट पेपर था कॉस्ट का, इसको वो उठाकर CAF 3 लाया, तो उसने इसका टेस्टिंग लेवल भी नीचे करके बेहतर कर दिया है कि यार एक नॉर्मल लेवल, बहुत ज़्यादा इंटेलेक्चुअल लेवल उसमें उसने थोड़ा रिड्यूस किया है, पेपर CAF 3 के लेवल पे लाके बनाना शुरू किया।
और थ्री वाला क्योंकि सेकंड लास्ट पर कन्वर्ट हुआ है सेवन की शक्ल में, इसका लेवल उसने ऊपर उठाया है। तो वो जो पास पेपर हमें नज़र आते हैं वो अब उतने रेलिवेंट नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि उतने आसान सवाल अब वो नहीं पूछ रहा होगा। तो ये वेरी फर्स्ट डे हमें पहली क्लास में इस चीज़ को क्लियर करना है कि यस, जो लेवल ऑफ क्वेश्चन है वो हमें इसमें इसमें पूरा सेशन मुझे बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी एफर्ट आपके साथ करनी पड़ेगी कि हम उस लेवल की चीज़ें पहले तैयार करें ना जिसमें से बच्चा उसको उस पर लेकर जाए। हाँ ठीक है, उस लेवल की डिस्कशन तो हम पहले भी क्लास में कर रहे थे, लेकिन एक है खाली डिस्कशन करना और एक है फिर उस डिस्कशन का उस तरह के क्वेश्चंस होना। उसके ऊपर इंशाअल्लाह ताला मेरा आपसे कमिटमेंट है कि मैं सारे सेशन में आपको नए फ्रेश डिज़ाइन किए हुए क्वेश्चंस जो उस वाले लेवल पर हों जिस पर अब एग्जामिनर जा रहा है, वो आपको इंशाअल्लाह ताला आपके साथ डिस्कस करूँगा। वैसे एजेंडा फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, आसान एजेंडा है, बारह चैप्टर है, बहुत लंबा चौड़ा काम नहीं है। एक फ़ायदा, सिलेबस प्रिसाइज है, हमें पता है बस ये है। मेरा ख्याल है किताब भी अगर आप सिंगल साइडेड लेंगे तो इतनी सी किताब बनती है, मेरा ख्याल है दो सौ साठ पैंसठ पेजेस की बुक है टोटल, लेकिन आपने उसे सिंगल साइड पे प्रिंट करना है ताकि सारी नोटिंग सारी चीज़ें फिर हम वहीं पर डाल सकें। सिलेबस में है क्या क्या, और आई कैप ने इसको ग्रिड में कन्वर्ट किया हुआ है। आई कैप ने क्या किया, इसकी पांच ग्रिड बना दी हैं, grid A, grid B, grid C, grid D, grid E, और फिर इनको वेट एलोकेट किया हुआ है। यानी एग्जामिनर के पास अब जो आई कैप का पेपर बन रहा होता है ना, वो हम तो कुछ भी कहते रहते हैं ना बाहर बैठ के, स्टूडेंट तो कुछ भी कहते रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, बड़ा प्रिसाइज, बड़ा वेल डिफाइंड पेपर चल रहा होता है। मसलन आई कैप ने डिफाइन किया कि जो ग्रिड ए है इसमें से 15 टू 20 मार्क्स का पेपर आया करेगा, और ग्रिड ए में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं, incorporation and issuance of shares. यानी अगर मैं किताब में घुसूं तो chapter number one, chapter number two and chapter number five, ये डिफाइन है कि इन तीन चैप्टर में से 20 नंबर के सवाल आएंगे, और बिल्कुल ऐसे ही चलता है, ऐसे ही आते हैं। Grid B, management and administration, company की मैनेजमेंट और कंपनी की एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड तीन चैप्टर नजर आते हैं, chapter six, chapter seven, chapter ten. इसमें से twenty two twenty five marks के क्वेश्चन आएंगे। यानी जैसे ही हम ये तीन चैप्टर अच्छे तैयार कर लेते हैं तो हमें पता लग गया कि okay twenty five percent of the paper मेरा यहाँ से अटैम्प्ट होगा और ये मेरा ठीक पेपर अटैम्प्ट हो जाएगा, ये मेरा स्ट्रॉन्ग एरिया है, ये मेरा वीक एरिया है, यहाँ से इतनी चीज़। ऐसे नहीं है कि एग्जामिनर कहीं से भी कुछ दे देता है। आई कैप चीज़ों को बड़ा आहिस्ता आहिस्ता बड़ा साइंटिफिक करता जा रहा है। बच्चा भी पुरानी वाली बातों को लेकर अपने आप को तसल्ली देता है कि जी सीए है ना जी, बस ऐसे ही होता है ना जी, बंदा पास भी हो जाता है जी, बंदा फेल भी हो जाता है। हरगिज़ ऐसा नहीं है।
अब ये पूरी एक प्रिसाइज साइंस बनी हुई है, अगर आप उसके मुताबिक चल रहे हैं तो आप आसानी के साथ अल्लाह ने चाहा तो पास होते हुए आगे भी जा रहे होंगे। फिर ग्रिड सी आ जाती है जी, 20 से 30 परसेंट मीटिंग्स, कंपनी की जब मीटिंग्स हो रही होंगी उसका प्रोसीजर, डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव से रिलेटेड लॉज इस एरिया में एग्जामिनर कह रहा है ये तीन चार एरिया चैप्टर थ्री, फोर एंड एट में पड़े हुए हैं बुक में, इसमें से हमें 20 से 30 परसेंट आ जाएगा। फिर इसी तरह से अकाउंट्स एंड डिविडेंड्स, कंपनी ने जो अकाउंट्स बनाने हैं और कंपनी ने जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करना है, ये चैप्टर नाइन एंड अलेवन में ये गुफ्तगू हो रही है। इन दो चैप्टर में से पंद्रह से बीस नंबर हैं। और एक आखिरी कंपनी, कंपनी शुरू यहाँ से हो रही है, इनकॉर्पोरेशन, कंपनी बनानी कैसे और जाते हुए बंद कैसे करके जानी है, यहाँ तक आपको पढ़ाना है सारा कि कंपनी का आगाज़ कैसे करना है और अगर खुदा ना खास्ता कंपनी बंद करनी पड़ गई है तो वाइंडिंग अप कैसे होनी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये सारा एरिया कंपनी का हम पढ़ रहे होंगे। वाइंडिंग अप एक चैप्टर ट्वेल्व, पंद्रह से बीस नंबर। ऐसे आई कैप ने सारी चीज़ें ओपन नहीं छोड़ी हुई कि एग्जामिनर का दिल करे जहाँ से मर्जी ज़्यादा बना, और ये चीज़ें एटी नाइन्टी परसेंट बिल्कुल एक्यूरेटली अप्लाई भी हो रही है। जितनी एक डेविएशन आनी है वो उसने खुद भी डेविएट करके ही बताया हुआ है, इसी रेंज में आ रही है। ये मिनिमम लिमिट है, ये मैक्सिमम लिमिट है, और ये ऐसे ही फॉलो हो रही है एग्जाम में। ये भी इसकी पॉजिटिव साइड है कि हमें पता चले यार ये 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 एरिया मैंने अपना ग्रिप में करना है तो मैं कम अज़ कम पास होने वाली कैटेगरी में शामिल हो गया हूँ, मार्क्स तो आने ही कोई नहीं। तो एक प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर एफर्ट से, प्रॉपर प्लानिंग के साथ हमें चलना पड़ेगा। ये बिल्कुल ऐसे ओपन एंडेड पेपर नहीं है। कभी हम इसे बिल्कुल बी लॉ की तरह पे ट्रीट करते थे। आपने देखा होगा, आप में से अक्सर बच्चे वही हैं जो बी लॉ मेरे पास पढ़ रहे थे। बी लॉ में हमने आपको कभी डराया नहीं है, कभी ये नहीं कहा कि हो ये लेवल ऐसे हो जाएगा तो ऐसे हो जाएगा तो ऐसे हो जाएगा। क्यों? वो पहले पेपर थ्री था, फोर था, वहीं खड़ा था, उसका टेस्टिंग लेवल वहीं खड़ा था ऑलमोस्ट। माइनर सी चेंज आई है उसमें भी, लेकिन वो बड़ी मटेरियल चेंज नहीं है। यहाँ एक मेजर चेंज आई है, थर्ड से उठकर ये सेकंड लास्ट पर चला गया। तो आई कैप का जो टेस्टिंग लेवल है, जो आपसे एक्सपेक्टेशन है, वो चेंज है। तो हमने इसको बात को समझना है सबसे पहले। फिर इसी तरह मैंने ये सारे चैप्टर आपके बना लिए। ये ये चैप्टर पहली ग्रिड में आ रहे हैं ताकि आपको बाद में याद रहे ये सारी चीज़ें। चैप्टर वन, टू एंड फाइव ये ग्रिड ए थी, सिक्स सेवन नाइन ग्रिड बी थी, थ्री फोर एट सी थी, फिर नाइन अलेवन एक है और ये आखिरी ग्रिड है। ऐसे हमारा सारा सिलेबस जो है वो पांच ग्रिड के अंदर बटा हुआ है।
पेपर का स्टाइल क्या होगा? वही पंद्रह परसेंट एम सी क्यूज़ आ रहे होंगे, थर्टी फाइव परसेंट थ्योरेटिकल बातें होंगी और फिफ्टी परसेंट सिनेरियो बेस होंगी। बल्कि अब तो तकरीबन आप कहिए कि ये और ये एग्जामिनर ने ना मर्ज ही कर दी हुई हैं बातें, यानी प्योर रट्टा लगाना याद कर लिया है, इससे अब आप दस नंबर भी पेपर में नहीं ले सकते। एग्जामिनर कहता है तुम्हारा रट्टा नहीं चाहिए, तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग रिक्वायर्ड है कि आपको लॉ समझ आया हुआ है। ये पॉजिटिव साइड भी है कि हमें क्रैमिंग नहीं करनी, रटा नहीं लगाना, बल्कि clarity of the concept create करना है, चीज़ों को अंडरस्टैंड करना है रादर देन के सिर्फ क्रैमिंग करनी है। ये इसकी पॉजिटिव साइड भी है। अच्छा जी, शुरू करते हैं जी, हम आगाज़ करते हैं चैप्टर नंबर वन से। आपको पता है बी लॉ भी आप अक्सर मेरे से पढ़े हुए हैं, हम इसी तरह ही करते थे, कोई एक स्टोरी बना लेते थे, फिर उसकी मदद से चीज़ों को एक्सप्लेन करते थे। यहाँ भी हमने ऐसे ही किया कि एक स्टोरी बना ली, लेकिन ये सारा काम गड़बड़ में चला जाएगा। अच्छा चले, मेरा ख्याल है इसको हम लगा कर देखते हैं अब कैसे चलेगा ये सारा निज़ाम। चलिए यहाँ से शुरू करेगा। अच्छा जी, चलिए अब हम यहाँ से आगाज़ करते हैं। ये जी एक हमने वही एग्जांपल को कंटिन्यू कर लिया। एक रमला है जो कि interested in business, knowledge of business, ये बिजनेस का नॉलेज हासिल करना चाहता है कि कारोबार क्या होता है, कारोबार को करने के स्टाइल क्या होते हैं। तो ये अपने एक दोस्त फ्रेंड के पास जो कि चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, उनके पास चले गए और उनसे जाके पूछना शुरू किया कि यार कारोबार क्या होता है, बिज़नेस की क्या टाइप्स होती हैं, अगर मैं बिज़नेस में आ जाऊं तो कैसा रहेगा, इस तरह की एक गुफ्तगू हो रही है। तो ये जो इसके दोस्त चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, इन्होंने इसे बताया कि यार बिज़नेस जो है ना वो कई तरह का होता है, और एक साथ ही उसे एक एग्जाम्पल दे दी चौधरी नज़र मोहम्मद की। चौधरी नज़र मोहम्मद असल में कौन है? Founder member of service industries. ये जो सर्विस शूज़ वाले हैं ना, ये उनकी मैंने एक रियल एग्जांपल से आपको इसको कोट किया हुआ है लेक्चर को। और कहा देखो यार, जैसे चौधरी नज़र मोहम्मद साहब ने आज से पचास साल पहले अपने हाथ से काम करना शुरू किया और ये लेदर के बैग्स और ये वॉलेट और इस तरह की चीज़ें बनाकर बेचा करते थे। ये अकेला खुद ही चीज़ें ख़रीदता था, खुद ही बनाता था, खुद ही सारा काम करता था। उसने कहा जो इस तरह का बंदा हो जो अकेला खुद ही अपने कारोबार का मालिक हो और अगर नीचे रखे हुए हों तो कोई एक दो एम्प्लॉइज रखे हुए हों, एम्प्लॉइज रखे हुए हों लेकिन मालिक अकेला ही हो, खुद ही मैनेज करता हो, उसने कहा यार इस तरह के बिजनेस को हम क्या कहते हैं? सोल प्रोपराइटर। और इस तरह के बिजनेस के करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? उसने कहा all assets are owned by owner, यानी इस बिजनेस में जितने भी एसेट्स हैं, एसेट्स अब आप अकाउंटिंग पढ़ आए हैं, क्या है वो प्लांट एंड मशीनरी की सूरत में है, क्या है वो इन्वेंट्री की सूरत में है, क्या है वो रिसीवेबल की सूरत में, जितने भी एसेट बिजनेस में पड़े हुए हैं उन सब का मालिक कौन है? ऑनर खुद है, चौधरी नज़र मोहम्मद खुद है। लेकिन साथ ही एक मसला और है, owner is liable for all liabilities. अच्छा जी, इसका क्या मतलब हुआ? उसने कहा इसका मतलब ये हुआ कि जो लॉ है ना वो इस कारोबार को और ऑनर को अलग-अलग नहीं देखता। आपने अकाउंटिंग में एक कॉन्सेप्ट पढ़ा सेपरेट एंटिटी का। हम अकाउंटेंट पहले दिन आकर ये बात सीखते हैं कि बिजनेस अलग है, ऑनर अलग है, ऐसे है ना। और हम बुक कीपिंग किसकी कर रहे होते हैं? बिजनेस की कर रहे होते हैं। हम अकाउंटेंट किसके होते हैं? बिजनेस के होते हैं। लेकिन लॉ कहता है नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं है। अगर आप अकेले मालिक हैं, सोल प्रोपराइटर हैं, तो आप और आपका बिजनेस दो अलग अलग चीजें नहीं, आप एक ही हो। पैसे किसने देने हैं? बिजनेस ने। वो कहता है नहीं नहीं, बिजनेस ने नहीं, आपने देने हैं। एसेट किसके हैं? बिजनेस के हैं। वो कहता है नहीं नहीं, आपके हैं। All assets is owned by the owner, all liabilities are owned by the owner. आप जिम्मेदार हैं, कारोबार जिम्मेदार नहीं है। और आपकी लाइबिलिटी कौन सी है? अनलिमिटेड लाइबिलिटी है। अनलिमिटेड लाइबिलिटी का क्या मतलब है? अगर कारोबार में पैसे पड़े हैं और लोगों के पैसे देने हैं और कारोबार की सारी चीज़ें बेचकर भी पैसे पूरे नहीं हुए तो आपकी पर्सनल चीज़ें बेचेंगे, आपकी गाड़ी बेचेंगे, आपका बैंक बैलेंस लेंगे, आपके घर में गोल्ड पड़ा है वो बेचेंगे, जो भी आपके पर्सनल लेवल की चीज़ें वो सब बिकेंगी और लोगों के पैसे देने पड़ेंगे। अनलिमिटेड लाइबिलिटी का ये मतलब होता है। मैंने कहा अच्छा, अगर सारी ज़िंदगी काम करते करते इस तरह, ये कहता हाँ है ऐसे ही भाई, कारोबार और आप दो अलग अलग चीज़ें नहीं हैं बिजनेस लॉ की नज़र में, ये एक ही बात है। मैंने कहा अच्छा, फिर उसने कहा इसकी एक शक्ल और भी है, आप अपने साथ कोई एक दो लोग पार्टनर बना लो। अब ये वाला बिजनेस लॉ आप ऑलरेडी पढ़ कर आए हो कि जी पार्टनर बन गए और अब पार्टनरशिप में ये कंपनी चल रही है।
आपने पार्टनर क्यों बनाए होंगे? कई रीज़न हो सकते हैं। एक रीज़न हो सकती है पैसे और ज़्यादा चाहिए हो, आप अकेले पैसे लगाते लगाते थक गए हो, आपने कह रहा मैं कुछ अपने साथ लोग मिला लेता हूँ, ये भी तो पैसे लगाएं। या हो सकता है पैसा ना चाहिए हो, मालिक की नज़र चाहिए हो। एम्प्लॉय तो एम्प्लॉय है, आप कहते हैं मैं चला जाता हूँ, पीछे से कोई होता ही नहीं, नहीं यार तुम भी मेरे पार्टनर आ जाओ, तुम भी मेरे पार्टनर आ जाओ, ऐसे पार्टनर बन गए हमारे। फिर वो कहता है कि लेकिन अभी भी एक मसला है, सारे एसेट्स किसके हैं? पार्टनर्स के हैं। सारी लाइबिलिटी किसकी है? पार्टनर्स की हैं। और कौन सी लाइबिलिटी है? अनलिमिटेड है। अच्छा क्या मतलब? वो कहता है यार असल में अनफॉर्चुनेटली लॉ इन दोनों बिजनेसेस को लीगल पर्सन नहीं मानता, सेपरेट एंटिटी नहीं मानता। लॉ कहता है ये मालिक और ये बिजनेस एक ही है, या ये सारे मालिक और ये बिजनेस एक ही है। बल्कि यहाँ आप क्योंकि वो पार्टनरशिप एक्ट पढ़ आए हो, यहाँ जो लाइबिलिटी है इसमें एक लफ्ज़ सिर्फ ऐड होता है, ज्वाइंटली एंड सेवरली। यानी अगर पैसे देते वक्त कोई दो चार बंदे आगे पीछे होकर एक बंदा पकड़ा गया तो सारे पैसे उससे निकलवा लेंगे। मैंने कहा अच्छा यार ये तो बड़ा ख़तरनाक कारोबार है, सारी ज़िंदगी काम करते रहे, ज़िंदगी में एक दफ़ा नुकसान हुआ तो सारी जमा पूंजी चली जाएगी। वो कहता हाँ ऐसे ही है। वो कहता यार तुम किस चीज़ के चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, तुम्हें क्यों इंग्लैंड से बुला रहे हैं कि आ जाओ तुम्हें वज़ीर ख़जाना लगाते हैं, <laughs> ठीक है ना, <laughs> तो तुम्हें क्यों बुला रहे हैं, तुम क्यों आने लगे हो? वो कहता है यार नहीं अच्छा कोई रास्ता बताता हूँ, कोई कोई ये वाला मसला तो मैं तुम्हारा हल कर देता हूँ। मैंने कहा इसका क्या हल है? उसने कहा यार एक काम करो तुम, अच्छा पार्टनरशिप में मैक्सिमम लोग कितने हो सकते हैं, ये हम उधर भी पढ़ गए, मैक्सिमम भी जनरली बीस हो सकते हैं, ठीक है ना। बीस से ज़्यादा स्पेशलाइज किस्म की जो पार्टनरशिप्स हैं वहाँ ऐसा हो सकता है, अदरवाइज सब में ऐसा नहीं हो सकता। उसने कहा यार एक काम करो, तुम अकेले या दो तीन लोग मिलकर कंपनी बना लो। मैंने कहा यार कंपनी क्या होती है? उसने कहा यार कंपनी ना एक कारोबार करने का एक तरीका है, गवर्नमेंट का एक इदारा है जिसका नाम है S E C P, Securities and Exchange Commission of Pakistan. आपको इदारा पहले इसके साथ रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा और उसकी कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज़ होंगी, कुछ पाबंदियां होंगी, कुछ तरीकाकार होगा, वो सारी लीगल फॉर्मेलिटीज़ पूरी करेंगे और ये जो भी आपका नाम होगा ना, उस नाम के साथ एक लफ्ज़ लिमिटेड ऐड करवा देंगे, ठीक है ना।
तो फिर पहला अच्छा काम ये होगा कि जब अगर आप इस इदारे के साथ अपना कारोबार अटैच कर लोगे तो पहली अच्छी खबर ये है कि अब लॉ आपको और आपके बिजनेस को अलग अलग तसव्वुर करता है। अब वो कहता है ये कंपनी है, ये अलग है और ये लोग अलग हैं। अगर उधार लिया है तो कंपनी ने लिया है, अगर किसी के पैसे देने हैं तो कंपनी ने देने हैं। अब ये लोग रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं, या हैं तो कैसे हैं, इसको भी हम एक्सप्लेन करते हैं। उसने कहा अच्छा यार ये तो बड़ा ज़बरदस्त कारोबार है, तुम ये बताओ मैं तो ऐसे काम शुरू करूँगा कि कम अज़ कम कभी ज़िंदगी में कोई मिसहैप हो जाए तो सारी ज़िंदगी की कमाई तो मेरी ज़ाया ना ना हो जाए कि मेरे तो एसेट भी बिक गए, मेरा सारा कुछ बिक गया, घर भी बिक गया, गाड़ी भी बिक गई, तो ये कौन सा कारोबार है? उसने कहा हाँ इसका हल तो बस यही है कि कंपनी। अच्छा जी, कंपनी बनाने के और मुझे क्या फ़ायदे होंगे? उसने कहा यार कंपनी बनाने से जो फ़वाइद आपको हासिल होंगे उन फ़वाइद में मोटे मोटे फ़वाइद ये हैं कि आपको सबसे पहले कंपनी को आर्टिफिशियल पर्सन रिकॉग्नाइज कर लेगा लॉ। यानी जैसे एक इंसान है, उसके कोई राइट्स हैं, उसकी कोई लाइबिलिटीज़ हैं, अगर वो कोई गलत काम करेगा तो उसको सज़ा मिलेगी। मसलन अगर मैं खुदा ना खास्ता कोई गलत काम करता हूँ तो मुझे सज़ा मिलेगी, मेरे किस भाई को तो नहीं मिलेगी या मेरे बच्चों को तो नहीं मिलेगी, मुझे मिलेगी ज़ाहिर है, क्योंकि मैं सेपरेट पर्सन हूँ। इसी तरह कहते हैं यार अब ये जो इदारा है ना, हम इसको सेपरेट पर्सन मान लेते हैं। अब अगर कोई ये इदारा गलत काम करेगा ना तो इसकी सज़ा भी इदारे को मिलेगी, इदारे के मालिकों को नहीं मिलेगी। ये जो इदारे के मालिक है ना, अब इनका नाम हमने रख दिया है शेयर होल्डर, ठीक है, या इनका दूसरा नाम रख दिया है मेंबर्स, ठीक है। किसी कंपनी के जो ऑनर होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? शेयर होल्डर, या दूसरा नाम क्या है? Members, members of the company, share holder of the company. तो वो कह रहा है कि जो शेयर होल्डर है ना, उनकी लाइबिलिटी नहीं है अब। अब असल में लाइबिलिटी किसकी है? कंपनी की। कंपनी ने उधार लिया, कंपनी ने लोगों के पैसे देने हैं। तो जो शेयर होल्डर हैं वो कहते हैं उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड हो गई है। एक कॉन्सेप्ट आ गया लिमिटेड लाइबिलिटी। लिमिटेड लाइबिलिटी का क्या मतलब हुआ? वो कहता है शेयर होल्डर ने जब इस कंपनी के शेयर खरीदे हैं ना, शेयर किसे कह रहे हैं हम?
आप ऐसे समझिए, इसको मैं ज़रा आसान लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दूं। शेयर हम किसे कह रहे हैं? ऑनरशिप का जो मिनिमम यूनिट ऑफ मेजर है ना, उसको हम शेयर बोल रहे हैं। यानी ये कंपनी है, हमने इसके बहुत सारे लोगों को ऑनर बनाना है। ऑनरशिप के एक यूनिट आम तौर पर दस रुपए का एक यूनिट होता है और इसको वन शेयर बोलते हैं। अब किसी ने 500 शेयर ले लिए, किसी ने हज़ार ले लिए, किसी ने दस हज़ार ले लिए, किसी ने दस लाख ले लिए। तो वो जो ऑनरशिप का स्मॉलेस्ट यूनिट है ना, वो क्या है? शेयर है। अब ये दस रुपए का शेयर आया, फर्ज किया आप में से किसी बच्चे ने वन थाउजेंड शेयर ले लिए कंपनी के, तो कितने पैसे चले गए कंपनी में? दस हज़ार। ये दस हज़ार कहाँ पड़े होंगे? कंपनी के अंदर, या इसके बैंक में पड़े होंगे, या इसने इनसे कोई एसेट खरीद लिया होगा, या इनसे कोई इसने रॉ मटेरियल खरीद लिया, जो कुछ भी है ये कंपनी में पड़े हैं। कंपनी कर गई डिफॉल्ट। कंपनी पे वही उसूल लगेगा कि अगर लोगों के पैसे देने हैं तो कंपनी से पहले पैसे मांगो, पैसे पड़े हैं तो कंपनी पैसे दे दे, अगर पैसे नहीं पड़े हैं तो उसकी चीज़ें बेचकर लोगों के पैसे अदा करें, ठीक है ना। अब अगर पैसे देने थे ज़्यादा, मसलन हम इसी छोटे एग्जांपल को कंटिन्यू कर लेते हैं, कंपनी ने पंद्रह हज़ार रुपया लोगों का देना था, लेकिन कंपनी की चीज़ें बिकी हैं आठ हज़ार रुपये की, बाकी शॉर्टफॉल आ गया कितना? सात हज़ार रुपया। अब ये कौन लेकर आएगा? शेयर होल्डर या मेंबर? तो कहते हैं नो, अगर इन्होंने ही लेके आना है फिर तो ये फिर अनलिमिटेड लाइबिलिटी हो गई, ये कोई नहीं लेके आएगा, बस ये ज़ाया हो गए हैं पैसे, जिन्होंने लेने थे उनके सात हज़ार ज़ाया हो गए हैं, ये अब आखिरत में मिलने हैं। बात समझ आई है ना? ये अब दुनिया में नहीं मिलने। इसे हम कहते हैं कंपनी बैंकरप्ट हो गई है, इंसॉल्वेंट डिक्लेयर हो गई है। जब किसी कंपनी को हम इंसॉल्वेंट डिक्लेयर करते हैं, उसके सारे एसेट जितने थे सब कुछ बेच देते हैं, जिन लोगों के पैसे लेने वाले थे उनको पैसे दे देते हैं जितने हिस्से में आ रहे हैं, लेकिन शेयर होल्डर से पैसे नहीं मांगते। इस कॉन्सेप्ट का नाम है limited liability. Liability of the shareholder is limited to the extent they have invested in the company. बस उसने दस हजार लगाए थे, उसके दस ज़ाया हो जाएंगे, दैट्स इट। अब वो बड़ी बड़ी गाड़ियों में फिरता नजर आ रहा है, डिफेंस में उसका घर नजर आ रहा है, बैंक बैलेंस नजर आ रहा है, तो बस आप बाहर से बैठे ललचाई हुई नजरों से देख सकते हैं, ले नहीं सकते वो। This is the concept of limited liability.
जो पर्सनल एसेट्स हैं वो सेफ हो गए हैं, वो कंपनी की किसी वजह से बिकेंगे नहीं। तो किसकी लाइबिलिटी लिमिटेड हो गई? शेयर होल्डर की। और कंपनी की लाइबिलिटी क्या है? अनलिमिटेड ही है, क्योंकि अनलिमिटेड लाइबिलिटी का लिटमस टेस्ट क्या है कि अगर सारी चीज़ें बेच दी जाएं तो कंपनी बेचारे की तो सारी बेच दी हमने। यहाँ अक्सर बच्चे ये कंफ्यूजन का शिकार हो जाते हैं, यहाँ इसको, इसको कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लें। Liability of the company is not limited, it is unlimited. Unlimited के सिम्टम क्या है कि भाई सारा कुछ बेच देंगे आपका, तो कंपनी का तो सब कुछ बेच देंगे, इस पर्सन का तो सब कुछ बिक गया, क्या शेयर होल्डर का भी बेच देंगे? वहां कहा नहीं नहीं, शेयर होल्डर का नहीं बेचेंगे, अगर तो उसने कंपनी के कोई पैसे देने नहीं हैं। जैसे मैं थोड़ा सा इसे और एक्सप्लेन करता हूं, अगरचे अब ऐसा नहीं होता लेकिन प्रीवियसली ऐसे होता था। ये जो दस रुपए का शेयर था ना, कंपनी शेयर ऐसे भी इशू कर देती थी जैसे प्लॉट नहीं किस्तों पर मिल जाते। कंपनी कहती थी यार आप ना छः रुपये अभी दे दें, चार रुपये फिर जब चाहिए होंगे हम बता देंगे। अब आपने एक हज़ार शेयर खरीदे, लेकिन आपने पैसे कितने दिए हैं अभी? छः हज़ार रुपया। ये जो बाकी का चार रुपये हैं ना, ये क्या कहलाते हैं? अनपेड शेयर। फिर लॉ ने ये बंद करवा दिया, उसने कहा नहीं नहीं ऐसे नहीं, किस्तों पर नहीं शेयर मिलने, सारे पहले ही देने हैं पैसे भाई। लेकिन जो उससे पुराने कोई शेयर थे वो तो भी चल रहे होंगे, तो लॉ ने उसको जिंदा रखा कॉन्सेप्ट को, लेकिन नया कॉन्सेप्ट इसमें आना बंद हो गया। यानी आज कोई नई कंपनी आए तो अनपेड शेयर कुछ नहीं होंगे, दस रुपए का ही शेयर मिलेगा आपको। लेकिन हो सकता है बीस साल पहले एक कंपनी ने शेयर इशू किए हो और कहो कि भाई छः रुपये अभी दे दो या तीन रुपये अभी दे दो, बाकी जब चाहिए होंगे जब देंगे। ये कंपनी अगर वाइंड अप हो गई तो ये वाले चार रुपये इनसे लिए जा सकते हैं, ये इनकी लाइबिलिटी है, इसीलिए इनका नाम रख दिया लिमिटेड लाइबिलिटी। शेयर होल्डर की लाइबिलिटी लिमिटेड है जितने पैसे उनसे लेने हैं, अदरवाइज अगर लेने ही नहीं है तो शेयर होल्डर की एक्चुअली कोई लाइबिलिटी नहीं है। मतलब मैंने एमसीबी बैंक के शेयर खरीद लिए, अब एमसीबी बैंक खुदा ना खास्ता डिफॉल्ट में जा रहा हो तो मेरी कोई लाइबिलिटी नहीं, आप मेरे वो पैसे ज़ाया हो जाएंगे जो वहाँ पड़े हैं, बस that's it, मेरे से कुछ नहीं लिया जा सकता। This concept is called limited liability concept.
तो ये बात हमें समझ आई है कि किसकी लाइबिलिटी लिमिटेड है? शेयर होल्डर की लाइबिलिटी लिमिटेड। कहां तक लिमिटेड है? Up to the amount unpaid amount. जितने पैसे अनपेड हैं वो लिए जा सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं लिया जा सकता। और अगर सारे ही पेड हैं तो एक्चुअली शेयर होल्डर की लाइबिलिटी क्या हो गई? टेक्निकली जीरो हो गई। तो कंपनी में चीज़ें पड़ी हैं, कंपनी को बेचें, वहां के एसेट्स बेचें, ओके फाइन, क्लियर हो गई बात। आर्टिफिशियल पर्सन की बात समझ आ गई हमें? Company is an artificial person. क्या मतलब हुआ इस बात का कि ये एक अलग से लॉ की नज़र में एक इंसान है, हाँ नेचुरल नहीं है, आर्टिफिशियल है, सांस नहीं लेता, ठीक है ना, आंखें नहीं है, हाथ नहीं है, पाँव नहीं है, ब्रेन नहीं है, लेकिन एक इंसान है। जैसे कोई भी इंसान अपने नाम से चीज़ें खरीदता है, मैंने प्लॉट खरीदना हो अपने नाम से खरीद सकता हूँ, गाड़ी अपने नाम से कर सकता हूँ, बैंक अकाउंट अपने नाम से खुलवा सकता हूँ। ये कंपनी सारे यही काम करेगी। कंपनी कोई लैंड खरीदेगी अपने नाम से खरीदेगी, कंपनी गाड़ी खरीदेगी अपने नाम से खरीदेगी, कंपनी का बैंक अकाउंट खुलेगा इसके नाम पे खुलेगा। Why? Company is an artificial person. Artificial person का ये मतलब है कि लॉ की नज़र में कंपनी एक इंसान की तरह, एक पर्सन की तरह है, तो फिर सजा भी किसे मिलेगी? कंपनी को मिलेगी। एसेट भी बिकने लगेंगे तो किसके बिकेंगे? कंपनी के बिकेंगे, इस पर्सन के बिकेंगे। अब जाहिर है इस पर्सन को फांसी की सजा कैसे देंगे? वाइंडिंग अप करके कंपनी को खत्म कर दिया हमने। एक नेचुरल पर्सन को फांसी की सजा देनी हो तो कैसे देते हैं? हैंग हिम टिल डेथ वाला फिक्र देते हैं, लेकिन इसे तो हैंग हिम नहीं कर सकते। मतलब कंपनी को जेल तो नहीं मैं नहीं डाल सकते, आर्टिफिशियल पर्सन है, तो इसमें आर्टिफिशियल की ब्लेंड आता रहेगा। लेकिन अब सजा भी जजा भी सारा कुछ किसको मिलेगा? कंपनी को मिलेगा। ये बात हमें सोच के रखनी है कि कंपनी रिस्पॉन्सिबल होगी, कंपनी चलेगी और कंपनी के मुताबिक सब कुछ चल रहा होगा। सेपरेट फ्रॉम इट्स मेंबर, यानी कंपनी अलग है और मेंबर्स अलग हैं। इसी का तो नाम सेपरेट लीगल एंटिटी है। वो कहते हैं कंपनी के अपने लीगल राइट्स हैं। राइट्स का क्या मतलब है? हकूक हैं। कंपनी की अपनी जिम्मेदारियां हैं, जैसे कंपनी ने टैक्स पे करना है, कंपनी ने कोई और रिटर्न्स जमा करानी है, और काम करने हैं। जैसे बीइंग ए पर्सन मेरे राइट्स भी हैं, मेरी लाइबिलिटीज भी हैं। आईन पाकिस्तान में मेरे हकूक लिखे हुए हैं, कहते हैं ये मेरे फंडामेंटल राइट्स हैं। ऐसे ही कंपनी के कुछ राइट्स हैं, कंपनी की कुछ लाइबिलिटीज़ हैं।
राइट्स क्या हैं? कंपनी अपने नाम से बैंक अकाउंट खोलेगी, कंपनी अपने नाम से लैंड खरीदेगी, परचेजिंग करेगी, सारा कुछ करेगा। लाइबिलिटीज़ क्या हैं? जो पैसे लिए हैं कंपनी ने देने हैं, ऑनर्स ने नहीं देने। उनकी लाइबिलिटी तो कहाँ चली गई है? लिमिटेड के कॉन्सेप्ट में चली गई। ओन्स एसेट्स एंड लाइबिलिटीज। अब एसेट भी कंपनी के नाम पर है, लाइबिलिटीज भी कंपनी के नाम पर है। कंपनी अलग हो गई है और उसके ऑनर्स अलग हो गए हैं। तो ये कुछ करेक्टरिस्टिक्स हमें समझ आ रहे हैं कंपनी के। जब हम पार्टनरशिप कर रहे थे तो ऐसा नहीं हो रहा था। पार्टनरशिप अपने नाम से ज़मीन नहीं खरीद सकती, पार्टनरशिप का अकाउंट पार्टनरशिप के नाम पे नहीं खुलेगा, किसी पर्सन के नाम पे खुलेगा, क्योंकि लॉ बिजनेस को और उस पर्सन को अलग अलग रिकॉग्नाइज नहीं करता है। लेकिन कंपनी अपने नाम से बैंक अकाउंट खोलेगी, अपने नाम से ज़मीनें खरीदेगी, अपने नाम से एसेट खरीदेगी, अपने नाम से सारे काम करेगी। इसीलिए कंपनी के लीगल राइट्स भी होंगे और उसकी लीगल लाइबिलिटीज भी होंगी।
सोल प्रोप्राइटर अपना बिजनेस रजिस्टर नहीं करवा सकता।
नहीं, रजिस्टर्ड करवाना इज समथिंग एल्स। रजिस्टर्ड करवाना तो बिजनेस नेम है ना, कोई फलां ट्रेडर लिखा हुआ है। देखना यह है कि ये बिजनेस का ऑनर कौन है। बिजनेस अलग है लॉ की, कोई गलती हो तो बिजनेस के ऑनर को पकड़ेंगे कि बिजनेस को पकड़ेंगे? सोल प्रोपराइटर में और उसमें एओपी में, पार्टनरशिप में बंदों को पकड़ेंगे, या बंदों को नहीं पकड़ेंगे। अगर बंदों की कोई गलती नहीं है, आगे हम पढ़ेंगे जब जाहिर है ये पूरा चैप्टर हमने यानी पूरा लॉ जब हम पढ़ेंगे तो हमें समझ आएगी कि जहां अगर ये कंपनी के डायरेक्टर्स हैं, मेंबर्स हैं, ये अपनी कानूनी हुदूद के अंदर अंदर सब कुछ कर रहे हैं, कोई बहुत बड़ा सानिया हो गया, कोई बहुत बड़ा नुकसान हो गया, इनको कुछ नहीं है, ये आराम फारिग हैं, कोई बात नहीं, कंपनी इज रिस्पॉन्सिबल। जब तक ये इन्वॉल्व ना हो बराह रास्त दानिस्ता किसी फ्रॉड में, इनको कोई नहीं पकड़ेगा, कंपनी को पकड़ेंगे। बात समझ आ रही है? मसलन कहीं मैं इंटेंशनली कुछ गलत करता हूं, मसलन मैं कंपनी का सीईओ हूं या सीएफओ हूं या डायरेक्टर हूं, कंपनी ने डिविडेंड दिया, डिविडेंड का मतलब होता है वो प्रॉफिट जो डिस्ट्रीब्यूट करना है। लॉ कहता है दस दिन के अंदर या पंद्रह दिन के अंदर अंदर ये पैसे शेयर होल्डर को पहुंचाने हैं। मैं दानिस्ता उन पैसों को पहुंचा नहीं रहा हूं। अब कंपनी नहीं गलत कर रही है, मैं गलत कर रहा हूं, इसकी कोई पेनल्टी, इसकी कोई सज़ा मुझे मिलेगी। लेकिन अचानक बिजनेस में लॉस हो गया दस करोड़ रुपए का, बिजनेस में हो सकता है कोई लॉस हो गया, मैं जिम्मेदार नहीं हूं, कंपनी जिम्मेदार है।
मुझे अंडरग्राउंड जाने की ज़रूरत नहीं है कि छापे पड़ रहे हैं, पुलिस पकड़ने आ गई है, नैब आ गया, कुछ नहीं हो गया, मैंने तो कुछ गलत नहीं किया। कंपनी है, इसको पकड़ें, इसके एसेट बेचें, इसकी जायदाद बेचें, इसको बैंक में लेके जाएं, इसको अदालत में लेके जाएं, सारी सज़ा कंपनी को मिलेगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज मेरी लाइबिलिटी क्या थी और कंपनी एक आर्टिफिशियल पर्सन था, सेपरेट फ्रॉम इट्स मेंबर थी, मैं अलग था और कंपनी अलग थी। कंपनी के किसी गुनाह की सज़ा उसके मेंबर को, शेयर होल्डर को नहीं मिलेगी, कंपनी को मिलेगी। Liability of the company is unlimited, liability of the member of the company is limited. ये वो बारीक नुक्ता है जिसे समझना है हमने, ठीक है ना। Liability of the company is unlimited, liability of the members और shareholder of the company is limited to the extent of unpaid amount. अगर इस पूरे फिक्रे को हम बोलें तो लाइबिलिटी भी कहां तक लिमिट है? To the extent of unpaid amount. अगर कंपनी के मैंने दो लाख देने हैं और कंपनी के साथ कोई मसला हो गया है, मेरे से ये दो लाख लिए जाएंगे, बाकी जो मसला हो गया मैं कहूँगा यार वो कंपनी जाने आप जाने, मैं कौन हूँ, मेरा तो कोई ताल्लुक नहीं। इसीलिए जब कॉरपोरेट दुनिया में कोई फ्रॉड होता है ना, तो बहुत सारे जो बेचारे इनोसेंट लोग होते हैं ना, वो कह रहे होते हैं यार ये क्या है, ये बंदे गाड़ियों में फिर रहे हैं, रह रहे हैं, इतनी ऐशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और जनाब उधर वो कह रहे हैं जी कंपनी ने ये कर दिया, कंपनी, उसके रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट क्या है? This concept, they are not responsible. कल को किसी कंपनी से कोई बहुत बड़ा ऐसा काम हो जाए, कोई नुकसान हो जाए, तो डायरेक्टर अपनी लाइफ गुजारेंगे क्योंकि उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड है। शेयर होल्डर अपनी ज़िंदगी उसी तरह ही गुजार रहे होंगे क्योंकि उनकी ज़िंदगी लिमिटेड थी, उनकी लाइबिलिटी लिमिटेड थी। जो उनका पैसा लगा हुआ था वो ज़ाया हो जाएगा, दैट्स इट। मसलन एक कंपनी को नुकसान हो गया पाँच करोड़ रुपए का, कंपनी के सारी चीज़ें इकट्ठी की, सब कुछ बेचा, सब कुछ बेचा, तो पैसे आए ढाई करोड़ रुपया। ऊपर वाला ढाई करोड़ फारिग हो गया। जिन लोगों ने पैसे लेने थे हर एक के आधे आधे पैसे डूब गए हैं, ख़त्म हो गए हैं, ये कानूनन अब उन्हें नहीं मिलने, ज़ाया हो गए उनके। एक बंदे ने दस लाख लेना था, अदालत बुला के इसको पाँच लाख देगी क्योंकि आधे पैसे इकट्ठे हुए ना, तो इसके फिफ्टी परसेंट पे कर देगी, या बाज़ दफ़ा कुछ लोगों की प्रेफरेंस होती है उसके मुताबिक पे कर देगी। वो जो ऊपर का ढाई करोड़ है वो ज़ाया हो गया लोगों का, अब आप उसके लिए अदालत नहीं जा सकते। हाँ, वो आखिरत की अदालत लगेगी, वहाँ मिल सकते हैं। दुनिया की अदालत कहती है ये हम नहीं दिलवा सकते, बस ख़त्म हो गया, आपको भी कारोबार आंखें खोल के करना चाहिए था।
जहाँ मर्जी जिसके साथ मर्जी पैसे लगा दें, कहते हैं यार ऐसे नहीं हो सकता। हम मैक्सिमम क्या कर सकते हैं, इस कंपनी को फांसी की सज़ा दे देते हैं। क्या मतलब, इसे लिक्विडेट कर देते हैं, इसको बैंकरप्ट कर देते हैं, इसकी सारी चीज़ें पकड़ते हैं, बेचते हैं, जितने पैसे आए आपको दे देंगे, अगर नहीं आए तो बस बाकी के ज़ाया हो गए। Actually this is the concept of artificial person. तो ये बिल्कुल एक नया कॉन्सेप्ट है, एक नया तरीका है कारोबार करने का। इस कारोबार को करने के लिए, इस तरह के कारोबार को करने के लिए लॉ वक्तन फवक्तन बनता रहता है। अब जिस लॉ के तहत हम करंटली चल रहे होंगे उसका नाम क्या है? कंपनीज एक्ट 2017, ठीक है ना। इसका मतलब है ये लॉ आखिरी दफा कब बना? 2017 में। इससे पहले एक दफ़ा ये 2016 में आया था, फिर उस साथ ही हो गया। उससे पहले 1984 था, फिर 1930 था। ये पिछले कवानीन है। करंटली जो आखिरी दफ़ा ये लॉ अमेंड हुआ वो कब हुआ? 2017 में अमेंड हुआ। इसके तहत एक इदारा बनता है जिसका नाम क्या है? SECP। इस इदारे के अंदर कंपनी जाके बनती है, रजिस्टर्ड होती है, ये सारा कुछ हम पढ़ रहे होंगे। फिर कंपनी बन गई, बनने से रिलेटेड क्या होगा, अगर हम बिल्कुल शुरू में चले ना तो असल में यही बातें यहाँ लिखी हुई थी। ये देखें, कंपनी, इंट्रोडक्शन, टाइप्स, रजिस्ट्रेशन, ये सारा कुछ हमें चैप्टर वन में पढ़ाया जा रहा होगा। फिर कंपनी के दो अहम डॉक्यूमेंट, मेमोरेंडम एंड आर्टिकल्स, ये हमें बताए जा रहे होंगे कि ये क्या है। फिर कंपनी में लोग डायरेक्टर कैसे, ऐसे कंपनी के एक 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 अफेयर करते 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 हमने वाइंडिंग अप तक लेकर जाना है। इसका मतलब है सिंगल पॉइंट एजेंडा है हमारे सिलेबस का कि हमें सिर्फ और सिर्फ कंपनी से रिलेटेड गुफ्तगू करनी है, इसके अलावा और कोई स्कैटर्ड किस्म का एजेंडा नहीं है। लेकिन सिंगल पॉइंट के साथ साथ बारीकी का एजेंडा है। यहाँ सारे कॉन्सेप्ट ज़रा थोड़े से रिफाइंड किस्म के कॉन्सेप्ट हैं। जैसे अभी हमने कहा, हमने कहा जी कि liability of shareholder is limited whereas liability of company is unlimited. तो इसके लिए हमने खुद को ज़रा गियर्ड अप करके आना है, ज़रा तैयार होके आना है। तो सबसे पहले आज आपका एजेंडा क्या है, फोटोकॉपी शॉप पे चले जाएं, उसको कहें यार सी लॉ की किताब मुझे प्रिंट कर दे, लेकिन सिंगल साइड पर। हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट हो गया है। वैसे तो अब आप सारे दायरे आई कैप के रजिस्टर्ड बच्चे हैं, आपके पास आपके अकाउंट में भी पड़ी हुई है उधर आई कैप की वेबसाइट से आप डाउनलोड कर देंगे। हो सकता है आपको फ़ोटोकॉपी शॉप वाला कह रहा हो कि मैं आपको वो नहीं करके देता, प्रिंट नहीं करके देता कॉपीराइट्स की वजह से, तो यहाँ से बाहर से कहीं से करा लें, क्योंकि हमारे लिए ज़रूरी यही है कि हम इस तरह से उन चीज़ों को लेके चलेंगे। हमने एक एक लाइन, एक एक सेंटेंस को क्लास में रीड करना है, फिर हमने उसमें से ये चीज़ सिनेरियो क्रिएट करना है कि अच्छा यार इस बात को कैसे पूछा जा सकता है, और डिफरेंटली सोच के बताएं, अच्छा इसमें से सोचें, अच्छा इसमें से सोचें। मसलन आई कैप अभी क्या कर रहा है, इस तरह के सवाल बना रहा है, जैसे आज जितना थोड़ा सा हमने पढ़ा इसी को मैं बुनियाद बनाऊँ। वो कहेगा जी एक कंपनी बनी, ये हुआ ये हुआ, कहानी बना दी। वो कहता है जी ये कंपनी वाइंड अप होने जा रही है, बताओ शेयर होल्डर ने कितने पैसे देने हैं। तो हमने सिर्फ देखना है कि यार शेयर फुली पेड थे या कि पार्टली पेड थे, बाकी वो जितनी बातें कर रहा है सब कहानियाँ हैं। अगर कोई अनपेड अमाउंट है तो वो हमने कैलकुलेट करके बतानी है कि शेयर होल्डर की इतनी लाइबिलिटी है, अदरवाइज हमने बताना है शेयर होल्डर की कोई लाइबिलिटी नहीं है, कंपनी जाने उसका काम जाने। लेकिन वो सिनेरियो जब बनाएगा ना, हमें एकदम से लगेगा कि नहीं नहीं, जैसे हम शेयर होल्डर यार रिस्पॉन्सिबल तो है, कहानी तो इसी को ही कहते हैं ना। तो एक्चुअली हमें कॉन्सेप्चुअली ये बातें क्लियर करनी है सारी की सारी। तो एक बड़ा मज़ेदार किस्म का सेशन होने जा रहा है जिसमें थोड़ा सा आप अपलिफ्ट होने जा रहे हैं और पेपर की जो क्वालिटी ऑफ पेपर है वो इस क्लास को इंटरेस्टिंग बना रही है। अदरवाइज़ हम सी लॉ के पेपर को थोड़ा सा बोरिंग फील करते थे कि यार एक ही एजेंडा है, थोड़ा सा बच्चे काम कर लेते हैं, ये हो जाता है। लेकिन इस दफ़ा की अटैम्प्ट ने सी लॉ के पेपर की काफ़ी अहमियत बढ़ा दी है। अब होता है ना, कोई एक पेपर होता है जिसका सबसे लोएस्ट पास रेट आ रहा होता है, बाकी मैं कुछ नहीं कह रहा, आप खुद समझदार हैं। ये कहानी इधर ही जा रही है, आई कैप इस तरफ लेके जा रहा है इस बात को कि आठ पेपरों में शायद जिसका सबसे मिनिमम रेट पासिंग आ रहा होगा ना, ये वो वाला पेपर कन्वर्ट होने जा रहा है। द ओनली रीज़न वो इसमें ज़रा दिमाग चेक करना शुरू कर दिया। और बच्चे कहते हैं कि सर अगर दिमाग होता तो हमने सीए ही करना था। <laughs> ठीक है ना। तो असल में हमारा निज़ाम तालीम अनफॉर्चुनेटली बच्चा उस सब्जेक्ट को अच्छा समझ रहा होता है, उसको आसान समझ रहा होता है, जिसमें उसे कहना बस यार ये है ऐसे करना है, बस कुछ नहीं सोचना, ऐसे करते जाओ। जहाँ लफ्ज़ सोचने का डाल दें, बच्चा कहता है सर ये तो काम मुश्किल हो गया, तो ये पेपर सोचने वाला हो गया है। ठीक है ना। बस कोशिश करें कल आए तो आपके पास आई कैप की स्टडी टेक्स्ट हो, सिंगल साइडेड प्रिंट करके उसे दो हिस्सों में बाइंड करा लें, छः चैप्टर एक तरफ कर लें, छः एक तरफ कर लें, ताकि आपको ज़्यादा वजनी बुक फील ना हो। जब छः ख़त्म हो जाएंगे तो फिर हम उस किताब को रख देंगे। मैं खुद भी किताब लेके आऊँगा, आप टेंशन में नहीं पड़ना आपने। हम सारे अच्छे बच्चों की तरह किताब क्लास में लेके आया करेंगे, उसकी एक एक लाइन से अटैच होंगे, कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, क्वेश्चन डिज़ाइन करेंगे, फिर आपको देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो ऐसे चलेंगे जी। एक क्यूआर कोड आपको दिया गया था, वो अगर मुझे वापस कर दें ताकि एक आध दिन हमें इसकी और भी ज़रूरत पड़ती रहेगी। आप सब लोग ऐड हो गए?
सब लोग ऐड हो गए? ऐड होना आ गया था सबको? तो कहते सर अगर व्हाट्सएप और फेसबुक नहीं आती आज के दौर में तो फिर और आता ही क्या है। नहीं जी, कल मुलाकात होगी इंशाअल्लाह ताला, यहाँ से आगे चलेंगे। क्लास हमेशा हमारी अल्लाह ने चाहा तो टाइम पे शुरू हो रही होगी, इसलिए आप बिल्कुल टाइमली आया करेंगे, ठीक है ना। हमारे जो बीला आप में से बच्चे पहले पढ़ते रहे, आप देखते हैं कि हम क्लास के 10-12 मिनट हमेशा पहले पिछले वाले को रिवाइज़ कर रहे होते हैं, ताकि रिपीट होकर चीज़ें 50-60% क्लास में रिटेन हो जाएं। तो वही टेक्निक लगा रहे होंगे इंशाअल्लाह ताला। तो कल मुलाकात होगी। ये जो क्लास की स्लाइड्स हैं ये आपको मिल जाएंगी, अभी ग्रुप में मैं सेंड कर दूंगा, वहाँ से आपके पास पहुँच जाएंगी। आप किताब कल के लिए अरेंज कर लीजिए। कल मुलाकात होगी इंशाअल्लाह।